नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है I N D Hindi tech channel में। दोस्तों, बजट 2022 में Cryptocurrency को लेकर एक बड़ा अपडेट आया है। जो लोग Cryptocurrency में इन्वेस्टमेंट करती हैं, मानो पहाड़ सा टूट गया हो उनके शरीर पर, क्योंकि Cryptocurrency पर अब टैक्स लगा दी है सरकार। और आपको मैं बता दूं कि Cryptocurrency पर अभी तक कोई भी टैक्स लागू नहीं किया गया था। 1 फरवरी 2022 को बजट पेश किया गया। इसमें सरकार ने ऐलान किया कि Cryptocurrency पर टैक्स लेंगे। आप सभी को पता होगा कि Cryptocurrency कितना ज़्यादा पॉपुलर थी और अभी भी पॉपुलर है। इसमें एक वजह यह भी था पॉपुलर होने का कि Cryptocurrency पर इन्वेस्ट करके फ़ायदा कमाने पर कोई भी टैक्स सरकार नहीं लेती थी और इसको लेकर सरकार लगातार सूचित कराते रही थी, जो कि मैंने आपको बताया भी था कि Cryptocurrency पर हो सकता है तो सरकार टैक्स लगाएगी। फाइनली Cryptocurrency पर अब आपको टैक्स देना पड़ेगा। इससे बहुत ज़्यादा फर्क पड़ने वाला है। सीधा आप लोग समझ लीजिए, जितना Cryptocurrency पर आप फायदा कमा पाओगे उतना टैक्स के रूप में कटोगे, तो उतना कम ही आपका फायदा होगा। Cryptocurrency पर खास तौर पर टैक्स ना लगने के वजह से छोटे से छोटे लोग भी Cryptocurrency में इन्वेस्ट करके थोड़ा बहुत फायदा होने पर निकासी कर लेते थे। लेकिन सरकार अब इस पर 1-2% नहीं, 10-20% नहीं, बल्कि टोटल के टोटल 30% टैक्स लेने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। Cryptocurrency पर अब आपको 30% की टैक्स देना पड़ेगा। यह टैक्स फायदे होने पर आपको देना पड़ेगा। जो इन्वेस्टमेंट करोगे उसे छोड़कर इन्वेस्टमेंट के बाद जो फायदा होगा उसका 30% सरकार को आपको देना पड़ेगा। साथ ही साथ सरकार ने यह भी कह रखा है कि अगर आप लोगों को कहीं से गिफ्ट मिलता है तो जो गिफ्ट देता है वो टैक्स पे नहीं करेगा, बल्कि जिनको गिफ्ट मिलता है वो टैक्स पे करेगा। होता है ना कि कई सारे एप्लीकेशन वगैरह में आपको फ्री में मिल जाता है ये वो, तो इस स्थिति में कहा गया है। तो आइए जानते हैं कि nirmala sitaraman जो कि वित्त मंत्री है उनका क्या कुछ कहना है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि बजट स्पीच 2022 में वित्त मंत्री nirmala sitaraman ने साफ कर दिया है कि वर्चुअल डिजिटल एसेट के ट्रांसफर से होने वाले इनकम पर 30% का टैक्स देना होगा। उन्होंने कहा कि नुकसान होने की स्थिति में भी कोई सेट ऑफ नहीं किया जाएगा। इस घोषणा के साथ क्रिप्टो अब भारत में लीगल हो गया। जी हाँ, आप सभी को पता होगा कि बहुत सारे खबर आ रहे थे कि क्रिप्टो बैन होगा तो रेस्ट्रिक्शंस लगेंगी, बहुत सारी चीज़ें थी, <coughs> माफ़ करिएगा।
बहुत सारे चीज़ें थी, लेकिन क्या हुआ कि अब इससे तो एक चीज़ साफ हो गया है कि भारत में Cryptocurrency लीगल हो गया, बैन वगैरह नहीं होगा, क्योंकि सरकार अब इस पर टैक्स लागू कर दी है। इसके साथ ही वित्त मंत्री ने यह भी ऐलान किया है कि 2023 तक ब्लॉकचेन बेस्ड करेंसी को आरबीआई जारी करेगी। अब समझ में आया दोस्तों कि Cryptocurrency पर टैक्स और इतना ज़्यादा क्यों। ये भी हो सकता है कि इंडिया का जो डिजिटल करेंसी 2023 तक आने वाली है, हो सकता है उसको बढ़ावा देने के लिए Cryptocurrency जो भी अभी तक मौजूद है या फिर आगे आएंगे उस पर टैक्स सरकार लेगी। कुछ भी हो सकता है, लेकिन कुछ भी कहिए इन्वेस्टर को बहुत ज़्यादा दुख पहुंचा है इससे। अगर मानकर चलिए आप 90 रुपया इन्वेस्ट करते हैं और आपका वह 90 रुपया हो जाता है 100 रुपया टोटल, तो जो आपका बेनिफिट होता है, जो आपका फ़ायदा होता है, उस पर आपको 30% का टैक्स देना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल आपका अगर 100 रुपया बेनिफिट हुआ, इन्वेस्टमेंट को छोड़कर 100 रुपया का बेनिफिट हुआ, तो 100 रुपया पर आपको 30% की टैक्स देना होगा। तो पूरा डिटेल में मैंने बता दिया है। अब यहाँ पर भारत की अपना डिजिटल करेंसी जो कि जिसे प्लास्टिक मनी भी कह सकते हैं, वो लॉन्च होने वाली है, बहुत जल्द आ जाएगी, तैयार हो जाएगी 2023 तक, और इस पर Cryptocurrency पर टैक्स लागू किया गया। ये महत्वपूर्ण बातें हैं। तो अब आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट करना ना भूलिएगा कि आपको कैसा लगता है। मुझे पता है जो लोग Cryptocurrency में इन्वेस्ट करते हैं उनको अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन सरकार को इतना भी ज़्यादा टैक्स नहीं रखना चाहिए। अब मैं तो कुछ नहीं कह सकता, जो न्यूज आया वो मैंने आपको बता दिया। आप लोग ही वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइएगा, देखते हैं कौन क्या कुछ कमेंट करता है। इस पर मेरा राय विचार कुछ नहीं रहेगा कि हाँ आप ये कमेंट करो वो भी कमेंट करो। आप लोग जो मन में आए ज़रूर कमेंट करिएगा। कोई Cryptocurrency को लेकर करेंगे, कोई टैक्स को लेकर करेंगे, कोई गवर्नमेंट को लेकर करेंगे, सबका अलग-अलग रहेगा, डिफरेंट रहेगा। मैं देखना चाहूँगा कि कौन-कौन से लोग क्या कुछ कमेंट करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हमेशा की तरह वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा, बार-बार कहने की ज़रूरत नहीं है। और चैनल पर नए हैं तो भाई सब्सक्राइब कर लेना, फ्री में होता है, आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए गुड बाय।